जारखंड के पूरे प्रदेश में सरकार के दो वर्ष पूर्ण होने पर आपकी सरकार आपके द्वारकार क्रम के तहत सुबे के सभी पमचायतों में केंप का आयोजन कर सरकार की महत्वा कांक्षी योजनाओं की जानकारी के साथ लाभुकों के बीच पर इस मपती का भी वित आटरन किया जा रहा है। के बीच कंबल का विद्तरन किया गया साथ ही किंप में 44 लोगों को कोविड की वेक्सीन तरीका भी लगाया गया 32 परिवारों के बीच धोती-साडी का विद्तरन हुआ अर्तिस लोगों का स्वास्तिक जांच हुआ 66 लोगों को पेशन योजना अंतरगत स्वीक्रती पत्र दिया गया साथ ही 22 लोगों को फूलो जानो योजना के तहट लाभान्वित किया गया वहीं एक लाभुक को आवास स्वीकृति पत्र विमान पांच लाभुकों को बाल विकास पर योजना अंतरगत लाभान्वित किया गया कारेक्रम के दोरान दिरियों ने कहा कि इस दुर्दम पहाड पर पानी की समस्या थी इसका भी निश्पादन कर दिया गया वहीं पाकुर्यर पहाड पर शिविर लगाना बेहद कठिन रहा परंतु शिविर के आयोजन से ग्रामीनों को मूल भूत सुविधाओं के साथ साथ सरकारी योजनाओं का लाभ मिला उपायुक्त ने कहा है कि सुबूरवर्ती इलाकों में भी जिलप्रशासन द्वारा पहुच बनाकर योजनाओं का लाभ उपलब्द कराया जा रहा है तथा सभी ग्रामीनों तक सरकार द्वारा चलाई जा रही योजना का लाभ दिलाने के लिए जिलप्रशासन लगातार कटी बद्ध होकर कारेक कर रहा है वहीं बीडियों ने बताया पेंसन, गासन, क्रिसी, पॉसिपालन, नमसम जो है हमारा जो है जो 15 स्टॉल जो हमें रहती है नॉर्मल पंचायट में इस इस थान पर करवाया जो है लोग ने काखी अच्छे से जमकारी लिए है अब ही पाउंट्रों में जो है लोग भी लग रही है और समझने के लिए योजना लेने के लिए अमनों परिसमाज़ती ही गिचन कराए है कंबल भी गिचन हो रहा है जहां तक कि बैके जुना भी यहां स्कान पर आया कि कि जुज भी प्रेटों नहीं आपास किन उना को बति च्रभ रहा है जहीं सेविचन कर वाली है घुड कि सहरे में बिचन हो जह है जहीं है ये अचि जुनाग।सरे में उतुख बगेरे काउला की द बगेर्वी कह लाती के अविचन को बगेर झाल झाल